कि अलो आपका स्वागत है लोग मुझे काफी बार पूछते रहते हैं कि निगेटीव थौट्स को कंट्रोल कैसे करें काफी थौट्स आते रहते दिमाग में करीब करीब 50,000 से 60,000 थौट्स अपने दिमाग में आते रहते हैं और उसके वज़े से लोग डिस्टब होते रहते तो उसके लिए क्या हम टेक्निक अपना है ताकि हम थौर्स को कंट्रोल करें उसके बारे में आप पताने वाला हूं ताहिए स्वागत है आपका मेरा नाम है डॉक्टर दीपक गएकर मैं मनुविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन दाथा वैसनमुक्ती तग्य हूं महराष्ट में अकॉला नागपूर पुणे मुंबई यहां प्रैक्टिस करते हूं यहां हमारे हॉस्पिटिल्स है और मनुरूग्ण तथा वैसनी लोगों का मुप्चार करते हैं वैसनमुक्त भारत और सबके लिए मानसिक स्वास थे यह हमारा मिशन है लोगों को पाउरफुल बनाना उनके प्रॉब्लम्स छुड़वाने के लिए उनको मदद करना इसके लिए हम काउंसिलिंग भी करते रहते हैं तो उसमें जब लोग आते हैं कि इतने सारे निगेटिव थॉट्स आते रहते में दोस्तों के बारे में समाच के बारे में प्रतिष्टा के बारे मतलब चलू रहते हैं थॉट्स और दिमाग में थॉट्स ठिकते नहीं है बहुत बार ऐसा होता है कि जादा से जादा मतलब थॉट्स वो निगेटिव थॉट्स ही रहते हैं यह नहीं होगा यह नहीं हो सक जो है thoughts वो पूरे से भरेवे हैं और वो memory bag में emotions भी है mood से feelings है और thoughts से memory bag पूरी भरी भी है और हमारे thoughts जो है वो सब reaction में आते रहते हैं परिस्थिति में कुछ हो जाता है उसमें मनस्थिति खराब हो जाती है लुए मुझे अच्छा बोला लोगों ने तारिव किया कुछ अच्छा हुआ तो लोगों की वज़े से अच्छा हो जाता है और में सुख्यों हो जाता हूं लोगों ने कुछ मुझे ऐसा बोला कोई comment pass किया criticize किया कुछ बुरा बोला परिशिती जला खराब हो गई तो मैं दुखी हो जाता हूं तो फिर जब मेरा सुखी होना दुखी होना यह जो thoughts है सुख्य दुख्य है जो भी thoughts है जो भी moods है जो भी feelings है उसका फिर control कहा है control तो बाहर है परिशिती के उपर control है तो फिर सवाल आता है कि यह जो मैं react करते रहता हूं यह जो दिमाग मेरा जो है जो brain है वो जो continuously react करते रहता है और जब कुछ भी नहीं है तो अंदर ही अंदर stimulation आते रहते रहते और अंदर विचार चालू रहते बहुत सारे विचार चालू रहते वाकिले वेटे तभी विचार चालू रहते उसको कैसा control करें ऐसा कुछ mechanism हम निर्मान कर सकते है कि एक switch है कि जो switch हमने off कर कर दिया तो thoughts बंद हो जाएगे on कर दिया thoughts चलो जाएगे विसे thoughts बहुत कम आते नीन में तो इसलिए हमको नीन में मज़ा आती है क्योंकि thoughts इने thoughtless state होती है नीन की और होते होंगे thoughts हमको याद भी आते नहीं है तो ऐसा कुछ switch हो गया तो कितनी शान्ती मिलेगी बहुत शान् करने के लिए मैं आपको एक टेक्निक बताता हूं thoughts को observe करना क्या ऐसा कर सकते है कि you are watching your own thoughts आप आपके thoughts को watch कर रहे है आप अपने आपको watch कर रहे है वो जो automatic thoughts आ रहे positive, negative, automatic चलो है continuously अंदर cut, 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 cut एक के पीचे, एक के पीचे, तो क्या आप उसको observe कर सकते हैं यह तो मेरे को automatic thoughts आ रहे है यह तो मैं तो नहीं ला रहा हूं यह तो एक तो अंदर से कुछ ना कुछ thoughts आते है या बाहर के जो कुछ हो रहा है उसको में react करते जा रहा हूं तो यह आप वो thoughts को विचारों को observe करना चालू कर देंगे, देखना चालू कर देंगे, होता क्या है कि जब thoughts मतलब है है कि जो भी हो रहा है उसको react करना उसके बारे में विचाराना या फिर अपने आप से उसमें बात्चीत करना कुछ reaction भी भाहर से नहीं आ रही तो अंदर जो भी स्टोर है वो activate हो है अपने आप से बात्चीत करना वो thoughts है और thoughts की वज़े से हम दुखी होते, जानव और उट के पास में thoughts नहीं तो फिर हम ऐसा क्या करें कि then, thoughts ऑर language मुझे क लिए, thoughts लंगे ही ले लगत धी है, बातचीत करने के लिए, yasот तो मुझे जा में मुझे क्या काम है। मैं अकेला बैटा हूँ तो मुझे थौट का कामी क्या है। तो फिर ऐसा मैं technique सिखता हूँ उसके practice करता हूँ कि thoughts आरहे जा रहे thoughts आरहे जा रहे उसको मैं observe कर रहा हूँ धिरे धिरे ऐसे एक state आजाएंगे practice करने से कि thought आने की प्रक्रिया एकदम slow down हो जाएगे और एक ऐसी state practice आजाएंगे thoughtless state अब यह मैं imaginary बोल रहा हूँ practice से होता कि नहीं होता आपको experiential state है मतलब मेरे पास मैं ऐसा कोई सबूत नहीं है कि मैं आपको वता हूँ यह करो ऐसा हो जाएंगा क्योंकि यह तो experiential state है thoughtless state आना और जब आप अपने आपको जब observe करना चालू करेंगे आप अपने आपकी विचार देखना चालू करेंगे naturally एक ऐसी state आजाएंगी कि उसमें आपको ऐसा हलका लगेंगा बहुत मज़ा बहुत प्यार आजाएंगा जीवन के उपर अपने आपके उपर बहुत प्यार आजाएंगा कि यह आप thoughts से नहीं हो उसकी मज़े लो तो यह आप प्रैक्टिस करो और comment box जो है न उसमें आप अपने comment डालो ताकि हमको पता लगेंगा कि आपको प्रैक्टिस करने से क्या मिला काफी सरे लोगों को यह वीडियो आप फैला दो आपके WhatsApp के ग्रूप के ओपर Facebook के ओपर फैलाओंगे लोगों को यह स्टेट मिल जाएंगे न उसका जो मज़ा आजाएंगा लोगों को जीवन में मज़ा आजाएंगा लोग पाउरफुल उनका जीवन जी सकेगे तो जरूर आप सब्सक्राइब कर अमरे वीडियो को और बेल आइक ओन आदेन उसको क्लिक करो ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहली बार आ जाएंगे हमारा मिशन है सबके लिए मानसिक स्वास्टेर वेसन मुक्त भारत सबको पाउरफुल बनाना उसमें आपका भी हाथ लग जाएगा थैंक्यू फर वाचिंग थैंक्यू बेरे में